दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं एक ऑफिशियल तरीका जिसके तहत आप अपने छोटे वाले फ़ोन से, जी हाँ दोस्तों, फीचर वाले फ़ोन से भी अपने अकाउंट का बैलेंस चेक कर सकते हैं। अकाउंट का बैलेंस ही नहीं दोस्तों, आप चाहें तो किसी को पैसे भेज भी सकते हैं। लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने अकाउंट का बैलेंस कैसे चेक कर सकते हैं किसी भी बैंक का। लेकिन अगर आपको जानना है कि किसी के बैंक अकाउंट में पैसे कैसे भेजें इस छोटे वाले फ़ोन से, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा उस वीडियो का, या फिर आप मेरे चैनल पर जाके भी उस वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए लाइव आपके सामने मैं अपने अकाउंट का बैलेंस चेक करके दिखाऊंगा इस छोटे वाले फ़ोन से। ये तरीका दोस्तों ऑफिशियल है, ऐसा कोई भी मतलब फेक तरीका नहीं है, बिल्कुल आरबीआई ने इसे लॉन्च किया है ताकि छोटे वाले फ़ोन से आप भी पैसे ट्रांसफ़र कर सके। क्योंकि अभी भी दोस्तों भारत में बहुत से लोग ऐसे हैं जो अभी भी छोटा वाला फ़ोन यूज करते हैं, feature phone यूज करते हैं। इसीलिए यहाँ पे आरबीआई ने उन लोगों को ध्यान में रखते हुए फीचर लॉन्च किया है जिसके तहत आप भी बिना इंटरनेट के छोटे वाले फ़ोन से किसी को भी पैसे ट्रांसफ़र कर पाएंगे। तो चलिए जान लेते हैं लाइव इस वीडियो में पूरा डिटेल कि कैसे आपको अपने अकाउंट का बैलेंस चेक करना है। तो सबसे पहले बैलेंस चेक करने के लिए सबसे पहले आपको feature phone में आपको ध्यान में ये रखना है कि जो भी नंबर बैंक अकाउंट में लिंक है उसी नंबर से पूरा प्रोसेस करें, तभी आप अपने बैंक अकाउंट का बैलेंस चेक कर पाएंगे, पैसे भी भेज पाएंगे। तो चलिए अब जान लेते हैं। सबसे पहले आपको डायल कॉल में जाना है और यहाँ पे टाइप करना है स्टार नाइन नाइन हच, देख सकते हो तो स्टार नाइन नाइन हच। उसके बाद यहाँ पे कॉलिंग पे क्लिक करना है। जैसे ही कॉलिंग पे क्लिक करेंगे आपके सामने यहाँ पे देख सकते हैं welcome to star nine nine hash. तो हम इसे एग्जिट कर देते हैं और जैसे उसे एग्जिट करेंगे थोड़ी देर में देख सकते हैं आपके सामने ऑप्शन आएगा सेलेक्ट ऑप्शन। यहाँ पे देख सकते हैं आपके बैंक का नाम आ जाएगा और उसके बाद यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन आएंगे, देख सकते हैं send money, send request, check balance. अगर आपके फ़ोन में ये वाला ऑप्शन नहीं आ रहा है तो इसके पहले भी एक स्टेप है, तो उस वीडियो को आप जरूर देखिए। उसमें मैंने बताया है कि आप यूपीआई पिन भी कैसे क्रिएट कर सकते हैं। यानी सबसे पहला स्टेप वो है, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा या फिर मेरे चैनल पे भी जाके आप देख सकते हैं। लेकिन अभी इस वीडियो को पूरा देखिए तभी आगे जाएंगे, तब आपको पूरा समझ में आएगा कि आखिर ये फंडा क्या है। तो चलिए हमें बैलेंस चेक करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारे काम आप यहाँ से कर सकते हैं। यहाँ पे पैसे भेज सकते हैं, रिक्वेस्ट भेज सकते हैं, बैलेंस चेक कर सकते हैं, माई प्रोफाइल, ट्रांजैक्शन हिस्ट्री भी आप देख सकते हैं। वहीं बात करें तो पेंडिंग रिक्वेस्ट भी यहाँ पे यूपीआई चेंज भी कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपने यूपीआई आईडी नहीं बनाया है तो उस पर वीडियो मैंने पहले ही बना रखा है, वहाँ पे जाके देख लीजिए। चलिए मैं बैलेंस चेक करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे सबके आगे यहाँ पे नंबरिंग दिया हुआ है, जो भी आपको करना है वो नंबर यहाँ पे टाइप करो। तो देख सकते हैं चेक बैलेंस के आगे तीन है, तो हम यहाँ पे तीन टाइप करके यहाँ पे सेंड पे क्लिक करते हैं। जैसे ही सेंड पे क्लिक करेंगे यहाँ पे देख सकते हैं enter your four digit UPI pin. जी हाँ दोस्तों, यही मेन फंडा है। अगर आपको नहीं पता कि यूपीआई पिन क्या है तो सबसे पहले जाके उस वीडियो को देखिए जो कि डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा और मेरे चैनल पे भी है। उस पर मैंने बता रखा है कि अगर आपके फ़ोन में यानी आपने कभी यूपीआई पिन क्रिएट नहीं किया है तो वहाँ पे कैसे क्रिएट कर सकते हैं, क्योंकि बिना यूपीआई पिन के आप यहाँ पे ट्रांजैक्शन नहीं कर सकते। यानी एक चार अक्षर का पासवर्ड होता है। अगर आपने गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम चलाए होंगे तो आपको पता होगा वही वाला यूपीआई पिन आपको यहाँ पे डालना है। लेकिन अगर आपने कभी यूज नहीं किया है यूपीआई पिन। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले यूपीआई पिन क्रिएट करना पड़ेगा, तो इसके लिए आपको उस वीडियो को देखना है। तो चलिए हम यहाँ पे रिप्लाई पे क्लिक करते हैं। हमने पहले से ही यूपीआई पिन क्रिएट कर रखा है, तो हम अपना यूपीआई पिन डाल के आगे का प्रोसेस करेंगे। तो दोस्तों देख सकते हैं मैंने यहाँ पे अपना यूपीआई पिन डाल रखा है, तो आपको भी ये यूपीआई पिन डालना है। उसके बाद ओके पे क्लिक करना है और और ये वाला यूपीआई पिन किसी को बताना नहीं है। तो चलिए हम यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे कि हमारा बैलेंस यहाँ पे देख सकते हैं, योर account balance is यहाँ पे देख सकते हैं बता रहा है कि नौ सौ पच्चीस रुपये यहाँ पे बैलेंस है। तो दोस्तों इसी तरीके से आप भी अपने छोटे वाले फ़ोन में यानी feature phone में बैलेंस चेक कर सकते हैं अपने अकाउंट का बहुत ही सिंपल तरीके से। लेकिन इसके लिए आपको यूपीआई पिन की ज़रूरत होगी। तो अगर आपको नहीं पता कि यूपीआई पिन क्या है, कैसे जनरेट करें, तो उस पर पहले ही मैंने वीडियो बना रखा है, तो उस वीडियो को जाकर ज़रूर देखें, उसके बाद ये वीडियो देखिए, तभी आपको पूरा डिटेल समझ में आएगा। तो मुझे उम्मीद है दोस्तों आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। कुछ भी अगर डाउट है तो कमेंट जरूर करें, मैं उसका रिप्लाई जरूर दूंगा। अभी के लिए इतना ही, thank you for watching.